Hello guys, राधे राधे, welcome back to my new vlog. तो कैसे हैं आप सब? देखिए, आज हम अपनी ससुराल आए हुए हैं। आज हम अपनी ससुराल आए हैं। अचानक से ससुराल आना पड़ा हमें, क्योंकि सासू माँ हमारी गिर गई थी तो उनके हाथ में चोट लग गई थी तो बस उसी वजह से हम अचानक ससुराल आए देखने। तो बस देखिए, आपको और सबसे मिलाते हैं। हमने आपसे कहा कि सबसे मिलाएँगे, लेकिन मेरे पापा मतलब मेरे ससुर और देवर बाहर गए हैं और देवरानी देवरानी के बच्चे और सास हैं, उनसे आगे आपको मिलाते हैं। तो देखिए, ये मेरे छोटू साहब बना रहे हैं समोसा। देवरानी देखिए मेरी समोसा की तैयारी किए थी तो ये देखिए समोसा बना रही हैं। देखिए, और ये छोटू देवरानी का छोटा वाला बेटा वो परेशान कर रहा है कि मम्मी हम भी समोसा बनाएँगे, मम्मी हम भी बनाएँगे, और वो बनाने नहीं दे रहा, कह रहा हम बनाएँगे। तो वही वो डांट रही हैं बार बार। देखिए समोसा, वो उनको पता नहीं था कि हमारा व्रत है, वो पहले से अपना देखिए आप लोगों से ये बाय कर रहा है। <laughs> बहुत शरारती है। बड़ा वाला बेटा मतलब सीधा है, लेकिन ये वाला बहुत शरारती है, परेशान कर रहा था, समोसा नहीं बनाने दे रहा था। तो देखिए ये समोसा बन रहे हैं और हम, हमें दे रहा, कह रहा लो बड़ी मम्मी देखो, हमें दे रहा, बहुत परेशान करता है। तो बस वही समोसा बनाने के चक्कर में और लेट हो हुए जा रहे थे, क्योंकि हमें कानपुर वापसी भी होना था। हम तो मम्मी को देखने के उससे गए थे। और देखिए ये बन गए समोसा, समोसा बन गए। और हमने यही कहा कि जल्दी जल्दी भाई समोसा बनाओ, क्योंकि आज प्रदोष है, हमें पूजा भी करनी थी वापसी होके यहाँ पे। तो बस ये जल्दी जल्दी बना रही हैं कि भाई जी की तबीयत नहीं ठीक है तो थोड़ा खा लेंगे, उनको वहाँ जाने के बाद एकदम फीवर आ गया। तो वही वो जल्दी जल्दी बस बनाने में लगी हुई हैं कि समोसा बना दें तो भाई जी खा लें। तो देखिए गर्मा गर्म समोसा बना, बन गए हैं, बना चुकी हैं। और ये देखिए मेरे छोटू अपने बड़े पापा और दादी के लिए लेके जा रहा है समोसा प्लाट पे, क्योंकि हमने मतलब हर घर में गांव में दो दो तीन तीन मकान होते हैं, बहुत सारी जगह होती है ना, तो वहीं पे हमारे यहाँ भी मतलब ए, एक घर पे जानवर वगैरह हैं, भैंस वगैरह, तो मम्मी लोगों का वहीं ज़्यादा तक अच्छा लगता है, वो बाहर ज़्यादातर रहती हैं, घर में नहीं अच्छा लगता। और देखिए ये मेरी मम्मी की चोट हाथ में लग गई है, तो वही हमें दिखा रही हैं, हम देख रहे हैं कि ये तो घर में मतलब वो सब प्याज वगैरह पीस के नहीं, ज़्यादा खैर चोट नहीं लगी, तो वही बांध दिया। तो कह रही हैं खैर काफ़ी कुछ आराम है। और अब देखिए हम लोग निकल रहे हैं और हमने बाहर का ज़्यादा वीडियो तो नहीं बनाया, क्योंकि हमारे यहाँ मतलब पर्दा किया <laughs> जाता है और हम वहाँ पे ज़्यादा हमारे लिए वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं था। तो बस ज़रा सा हमने बस गेट पे निकली रहे थे, वही हमने ज़रा सा वीडियो बना लिया था।
और गाँव का हमने कोई भी वीडियो बना नहीं बनाया। जब हम गाँव के बाहर चौराहा पे आ गए हैं तब हमने बनाया, क्योंकि वहाँ पे बाहर काफ़ी लोग बैठे हुए थे और हमारे यहाँ भाई पर्दा होता है मतलब सर पे पल्लू और पल्लू के बाद भी दुपट्टा चुन्नी जो भी हो वो ओढ़ो, उसके बाद मतलब निकला जाता है बाहर। तो हमने मतलब गाँव में कोई भी ब्लॉग नहीं बनाया। जब हम गाँव के बाहर निकल आए तब हमने ब्लॉग बनाया रास्ते में। तो बस ये हमारी आज का संडे का दिन रहा। पूरे दिन भागम भाग मची रही, बस जाना और आना, पूरे दिन ये भागम भाग रही। और बस देर हो रही थी हमें बहुत, क्योंकि हमें पूजा करनी थी। हमारा वहाँ पे तीन बजे के बाद बस हमें ये लग रहा था किसी तरह घर पहुँचे, और यहाँ पे आए तो यहाँ पे क्रॉसिंग बंद, गाँव जाने में क्रॉसिंग मिलती है तो वो यहाँ पे क्रॉसिंग बंद। अब यहाँ पे काफ़ी देर तो यहाँ क्रॉसिंग में लग गई, क्योंकि क्रॉसिंग बंद थी और जब खुली तब हम लोग निकले और भीड़ की वजह से हम थोड़ा सा मतलब उतर गए थे बाइक से, तभी हमने ये वीडियो।
तो दोस्तों हम कानपुर आ चुके हैं अपने घर पे, यहाँ पे मतलब अपने रूम में, और आके कपड़े चेंज किए। कपड़े चेंज करने के बाद हाथ पैर धुले। हाथ पैर धुलने के बाद पूजा की, क्योंकि पूजा का टाइम था, प्रदोष का टाइम हो रहा था और प्रदोष मतलब आज था ना, तो हमें आज मतलब प्रदोष की पूजा करनी थी। और वहाँ पे समोसा देवरानी बना रही थी, उसकी वजह से बोली भैया खा लें तब जाओ, खा लें तब जाओ। उसी चक्कर में काफ़ी लेट हो गए और बस उसी चक्कर में काफ़ी लेट होते चले गए। और हमें मतलब जल्दी मची थी क्योंकि हमारी प्रदोष का टाइम निकला जा रहा, फिर भी आज पूजा मतलब हर बार जैसे करते हैं वैसे मतलब इस बार हमारी पूजा लेट हो गई। तो बस मम्मी की वजह से जाना पड़ा, और नहीं तो वहाँ पे जाने के बाद आज तो ऐसा मतलब दिन रहा, पता नहीं क्या हुआ। यहाँ से गए सब कुछ ठीक था, और वहाँ जाने के बाद इनको मतलब हमारे हस्बैंड को इतनी ज़्यादा वहाँ पे तबीयत ख़राब हो गई। यहाँ पे बिल्कुल सही थे, कोई दिक्कत नहीं थी। वहाँ जाने के बाद एकदम इनको इतनी तेज़ मतलब फीवर आ गया, इतनी तेज़ वहाँ पे मतलब पानी भी नहीं पी पाए और एकदम बाहर ही लेट गए। बोले हमें बहुत तेज़ सर दर्द हो रहा, तो मम्मी ने टेबलेट दी। टेबलेट खाने के बाद इनको बुखार नहीं उत-, मतलब उतरा जरा भी। फिर इनके बाम लगाया सर पे मम्मी ने, और मम्मी वो नहीं किया और दूसरी दवा दो। फिर पापा आए तो पापा ने मतलब बोले ये टेबलेट हमारी वाली दो, पापा ने मतलब दूसरी टेबलेट दी, तब इनको कुछ आराम मिला। आराम के बाद मिलने के बाद तब इन्होंने मतलब तो एक दो समोसा खाए और तब हम लोग निकले। और नहीं तो हो सकता मतलब समोसा का तो एक हंसी मजाक कर रहे, लेकिन मतलब पूजा की वजह से ये था कि हम लोग वहाँ से तीन बजे निकल लेंगे, क्योंकि वैसे कोई खास काम नहीं था, बस मम्मी को देखने की वजह से हम लोग गए थे। तो बस उसी चक्कर में बुखार नहीं उतरा। जब इनका बुखार उतरा, कम हुआ मतलब, तब फिर हम लोग आए और आने के बाद अब वो गए हैं दवा लेने, और हम, हमने जल्दी से हाथ पैर धुल के पूजा की, क्योंकि हमें पूजा के लिए बहुत लेट हो रहा था, और इसलिए हमने देखिए प्रदोष की पूजा की, कथा की, और अब जा रहे हैं अपने लिए कुछ बनाने, खाने के लिए बनाने और भोले बाबा के भी भोग लगाएँ। वो भी आज ऐसे ही दिन भर बैठे रहे हैं। तो बस अब जा रहे हैं अपने लिए नाश्ता बनाने। और अगर आपको ज़रा भी मेरा ब्लॉग समझ में आया हो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। राधे राधे, हर हर महादेव।